हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे phenanthrene के बारे में। लास्ट में मैंने नेप्थलीन के बारे में देखा था देखा था, ठीक है। अभी unit number four organic chemistry two देख रहे हैं, ठीक है। नोट्स टेलीग्राम में अपलोड हो चुकी है, तो आप देख लीजिए। आज फर्स्ट चैप्टर भी अपलोड हो जाएगा, ठीक है। तो आप टेलीग्राम से हम जुड़ जाइए नोट्स के लिए, ठीक है, और वीडियो पूरा देखिए। तो phenanthrene is a polycyclic aromatic hydrocarbon है, जिसमें तीन बेंजीन रिंग फ्यूज होती है और उसका मॉलिक्यूलर जो फॉर्मूला है वो सी फोर्टीन एच टेन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो बेंजीन रिंग फ्यू, फ्यूज होगी वो एंगुलर फॉर्म में होगी और ये जो है phenanthrene वो एंथ्रासिन का आइसोमर है, ठीक है। तो आप यहाँ पे उसके स्ट्रक्चर देख सकते हो। ये phenanthrene का स्ट्रक्चर आप इस तरीके से भी लिख सकते हो और इस, इस तरीके से भी लिख सकते हो, ठीक है। ये नंबरिंग किया हुआ है। अगर आप इस, ऐसे स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हो तो आपको ऐसे नंबरिंग करना है और अगर आप ऐसे स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हो तो आपको ऐसे नंबरिंग करना रहेगा, ठीक है। उसके बाद हम देखने वाले हैं मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल स्ट्रक्चर, ठीक है, phenanthrene का। तो उसमें क्या होगा कि अभी हम स्ट्रक्चर देखें कि दो टाइप से आप स्ट्रक्चर, या तो एक और भी टाइप है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे मैंने कॉमन जो टाइप है वो लिखा है, जिस तरीके से आप स्ट्रक्चर ड्रॉ कर सकते हो। अब हम बात करेंगे molecular orbital structure of phenanthrene के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि फोर्टीन जो कार्बन है, ठीक है, इस स्ट्रक्चर में वो एस पी टू हाइब्रिडाइज होते हैं। phenanthrene है वो एंथ्रासिन का आइसोमर है और एक प्लेनर स्ट्रक्चर है, ठीक है। एस पी टू हाइब्रिडाइज ऑर्बिटल्स जितनी भी है, ठीक है, वो ओवरलैप होती है एक दूसरे से और इस एस ऑर्बिटल के में जो टेन हाइड्रोजन एटम होंगे वो carbon carbon and carbon hydrogen sigma bond का फॉर्मेशन करते हैं। कार्बन एटम जो होते हैं वो पी ऑर्बिटल में पोजेस करते हैं। कार्बन एटम है, हर एक कार्बन एटम पी ऑर्बिटल बनाती है और वो ओवरलैप जो पी ऑर्बिटल का होता है वो पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल प्रोड्यूस करती है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो दिख रहा है आपको स्ट्रक्चर वो है पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, ठीक है। तो हमने क्या देखा कि मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल स्ट्रक्चर में कि कार्बन में जितने भी एटम्स है, सॉरी फोर्टीन जो कार्बन है, ठीक है, वो सारे के सारे एस पी टू हाइब्रिडाइज होते हैं। ये phenanthrene का स्ट्रक्चर है, ठीक है। जो phenanthrene है वो आइसोमर है एंथ्रासिन का और प्लेनर स्ट्रक्चर होता है। उसमें जो S P two hybridise orbital जो होती है वो ओवरलैप होती है और क्या करती है, ओवरलैप होती है एक दूसरे से, और ऐसे ऑर्बिटल जो होती है उनमें जो टेन हाइड्रोजन होते हैं वो carbon carbon and carbon hydrogen sigma bond का फॉर्मेशन करते हैं। कार्बन एटम जो होते हैं पी ऑर्बिटल में होते हैं और वो पी ऑर्बिटल जो ओवरलैप करके पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनाती है, जो यहाँ पे आप देख सकते हो उसका स्ट्रक्चर, ठीक है। उसके बाद है हमारा रेजोनेंस स्ट्रक्चर ऑफ phenanthrene, ठीक है। तो phenanthrene के पास seven carbon carbon double bond होते हैं, ठीक है, क्लोज लूप में। और phenanthrene है जो फोर्टीन कार्बन जो पाई इलेक्ट्रॉन है उसके साथ कंटेन होते हैं। और phenanthrene जो है वो हकल रूल फॉलो करती है, मतलब ये एरोमेटिक है, ठीक है।
और जो रेजोनेंस स्ट्रक्चर आप यहाँ पे देख सकते हो। तो आप देख लीजिए, आप मैंने यहाँ पे पिंक कलर से एरो किया हुआ है, ठीक है। तो आप देखिए कि तीन रिंग है, उसमें से पहले जो रिंग है, ठीक है, यहाँ पे आप देखिए ये एरो शिफ्ट होंगे, ये यहाँ जाएगा, यहाँ जाएगा और यहाँ जाएगा, तो सेकंड वाला स्ट्रक्चर बनेगा, ठीक है। सेकंड स्ट्रक्चर में थर्ड नंबर की जो रिंग है उसमें आपको एरो दिख रहा है, उस तरीके से अगर ये बॉन्ड शिफ्ट होंगे तो ये थर्ड वाला स्ट्रक्चर फॉर्म होगा, ठीक है। और थर्ड वाले में ये जो स्ट्रक्चर है उसमें अगर ऐसे ये घूमेंगे तो ये हमारा ए वाला स्ट्रक्चर बनेगा। और ये दोनों में अगर ये इस तरीके से बॉन्ड फॉर घूमते हैं, मतलब डीलोकलाइज होते हैं, तो हमारा ये फाइनल वाला स्ट्रक्चर फॉर्म होगा, ठीक है। रेजोनेंस मतलब पहला स्ट्रक्चर और लास्ट स्ट्रक्चर में बॉन्ड का फॉर्मेशन, बॉन्ड का जो अरेंजमेंट है वो अलग अलग हो जाता है, ठीक है। स्ट्रक्चर वही का वही है, लेकिन बॉन्ड का अरेंजमेंट डिफरेंट हो जाता है। और delocalization of the pi electron called resonance, ठीक है। तो इस तरीके से phenanthrene में रेजोनेंस होती है, उसके रेजोनेटिक स्ट्रक्चर है, ठीक है। अब बात करते हैं हम synthesis ऑफ phenanthrene के बारे में, ठीक है। तो phenanthrene जो हमारा है, ठीक है, उसमें पहले आएगा होवार्थ synthesis, ठीक है। तो नेप्थलीन जो है उसको हम हीट करते हैं सक्सिनिक एनहाइड्राइड के साथ A L C L three के प्रेजेंस में, तो वो three one naphthyl propionic acid बनाता है। उसका जब रिएक्शन हम करवाते हैं जेड एन अमालगम के साथ एच सी एल की प्रेजेंस में, तो four one naphthyl butanoic acid का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। उसके बाद जब उसका रिएक्शन हम concentrated H two S O four के साथ कराते हैं तो यहाँ पे वाटर रिमूव हो जाता है और साइक्लिक कीटोन का फॉर्मेशन होता है। ये साइक्लिक कीटोन जो है उसको जब रिएक्शन हम कराते हैं अमालगम जिंक अमालगम के साथ तो एच सी एल की प्रेजेंस में, तो यहाँ पे one keto one two three four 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 tetrahydro phenanthrene का फॉर्मेशन होता है। उसके बाद जब उसको हीट करते हैं ऐसे के साथ तो प्रोड्यूस करता है phenanthrene, ठीक है। तो यहाँ पे पूरा रिएक्शन आपको दिखाया गया है, ठीक है। तो anthracene sorry naphthalene and succinic anhydride का फॉर्मेशन होगा, तो ये हमारा बनेगा three one naphthyl propionic acid. उसके बाद फर्दर रिएक्शन होगा एच सी एल की प्रेजेंस में, तो ये कंपाउंड बनेगा, ठीक है। और उसका जब reaction H two S O four के साथ होगा तो यहाँ पर वाटर मॉलिक्यूल रिमूव होगा, ठीक है, और साइक्लोकीटोन का फॉर्मेशन होगा। ये साइक्लोकीटोन का जेड एन अमालगम के साथ एच सी एल की प्रेजेंस में रिएक्शन होगा तो हमारा ये कंपाउंड का फॉर्मेशन होगा। और इस कंपाउंड को जब एसिड के साथ रिएक्शन मतलब कि हीट करेंगे तो हमारा phenanthrene जो फाइनल हमारा स्ट्रक्चर कंपाउंड है वो बन जाता है, ठीक है। अब उसके बाद है पोस्टर synthesis, उसमें ऑर्थोनाइट्रोबेंजाल्डिहाइड को रिएक्शन करवाएंगे सोडियम फिनाइल एसीटेट के साथ, follow by diazotization reaction with N A N O two and H two S O four. उसके बाद उसको H two S O four and copper के साथ जब रिएक्शन करवाते हैं तो phenanthrene कार्बोक्सिलिक एसिड का फॉर्मेशन करता है। उसके बाद जब हीट करते हैं तब phenanthrene बनता है, ठीक है। तो ये प्रोसीजर हो चुकी है और यहाँ पे आप देख सकते हो उसका रिएक्शन कि जब orthonitrobenzaldehyde plus sodium phenyl acetate, ठीक है, वो एरोमेटिक मतलब हाँ एरोमेटिक ही है। तो उसका जब रिएक्शन होता है तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारा phenanthrene कार्बोक्सिलिक एसिड बनता है। जब उसका आगे से हम उसको हीट करते हैं, ठीक है, तो हमारा मेन स्ट्रक्चर बनता है, ये वाला इंटरमीडिएट बनता है। उसके बाद हमारा बनता है ये वाला कंपाउंड, ठीक है, और उसको जब हम कॉपर के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो हमारा हो जाता है phenanthrene, ठीक है। तो इंटरमीडिएट एक के बाद एक बनते जाते हैं और लास्ट में हमारा phenanthrene का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। ये बना हमारा इंटरमीडिएट, उसके बाद N N O two H two S O four के साथ रिएक्शन होगा तो ये बनेगा, उसके बाद उसका कॉपर के साथ रिएक्शन होगा तो हमारा phenanthrene का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। ये हमारा होगा सेकंड synthesis, ठीक है। अब हम बात करते हैं, synthesis हमारे हो चुके हैं, अब हम बात कर रहे हैं भाई रिएक्शन ऑफ phenanthrene के बारे में। तो phenanthrene इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन देता है, ऑक्सीडेशन देता है, रिडक्शन देता है, ठीक है। और यहाँ पे जो रिएक्शन हो गया C nine and C ten position पे हो गए, क्योंकि उस पोजीशन पे जो भी आ, हमारे कंपाउंड बनेंगे वो मोर स्टेबल होंगे, ठीक है। तो पहला हमारा जो रिएक्शन है वो है हमारा नाइट्रेशन, ठीक है। तो phenanthrene जब नाइट्रेशन करता है H N O three H two S O four की प्रेजेंस में, तो वो नाइन नाइट्रो phenanthrene का फॉर्मेशन करता है। यहाँ पे आप रिएक्शन देख सकते हो, phenanthrene है, उसका नाइट्रेशन होगा तो नाइन पोजीशन पे आपको एनओ टू ग्रुप लगाना है, तो हमारा बन जाएगा नाइन नाइट्रो phenanthrene. Next है हेलोजिनेशन, तो हेलोजिनेशन आप क्लोरिनेशन, ब्रोमिनेशन, फ्लोरिनेशन, आयोडीनेशन, ठीक है, कोई कुछ भी कर सकते, कुछ भी आप ले सकते हो। तो यहाँ पे हमने लिया है phenanthrene का रिएक्शन करा है क्लोरीन के साथ सी सी एल फोर की प्रेजेंस में, तो यहाँ पे nine ten dichloro nine ten dihydrophenanthrene का फॉर्मेशन होगा। उसके बाद उसको हीट करेंगे हाइड्रोजन क्लोराइड के साथ, तो हीट करेंगे तो हाइड्रोजन क्लोराइड मॉलिक्यूल लॉस्ट होगा, मतलब रिमूव होगा। उसके बाद हमारा नाइन क्लोरोफिनेंथ्रीन का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो रिएक्शन कि हमारा phenanthrene है, सी एल टू मतलब क्लोरिनेशन किया है सी सी एल फोर की प्रेजेंस में, तो यहाँ पे nine ten dihydro sorry dichloro nine ten dihydro phenanthrene का फॉर्मेशन, उसके बाद उसको हीट करते हैं तो एच सी एल रिमूव होता है और हमारा नाइन क्लोरोफिनेंथ्रीन का फॉर्मेशन होता है। थर्ड है हमारा फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन, तो यहाँ पे एसाइलेशन होता है फ्रीडल क्राफ्ट, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि phenanthrene जब C H three C O C L A L C L C की प्रेजेंस में रिएक्शन करता है तो नाइन एसिटाइल phenanthrene का फॉर्मेशन होता है। तो यहाँ पे आप रिएक्शन देख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा ऑक्सीडेशन, तो phenanthrene का जब ऑक्सीडेशन होता है, ठीक है, ऑक्सीडेशन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट मतलब यहाँ पे हमने सोडियम क्रोमेट लिया है H two S O four की प्रेजेंस में, तो यहाँ पे आप देख सकते हो भाई कि नाइन टेन phenanthrene क्विनोन का फॉर्मेशन होता है। ये आपको रिएक्शन यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। तो ये हमारा phenanthrene है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की प्रेजेंस में, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के साथ H two S O four की प्रेजेंस में जब रिएक्शन होता है तो नाइन टेन फेना फिनांथ्रोक्विनॉन बनता है, ठीक है? लास्ट लास्ट हमारा रिएक्शन है रिडक्शन। तो phenanthrene का जब रिडक्शन होता है सोडियम एंड अल्कोहल की प्रेजेंस में तो यहाँ नाइन टेन डाईहाइड्रोफिनेंथ्रीन बनता है। रिएक्शन आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है? तो इसमें से बॉन्ड चले जाएँगे, ठीक है? यहाँ से जो बॉन्ड निकल जाएँगे और दो एच यहाँ पे आपको दिखाने हैं तो ये हमारा होगा नाइन और टेन पोजीशन पे डाईहाइड्रोफिनेंथ्रीन। रिडक्शन खत्म हो चुका है। अब बात करते हैं medicinal uses के बारे में। तो phenanthrene जो है वो यूज़ किया जाता है manufacturing of dye, plastic, drug, pesticide and explosive बनाने में। एग्जाम्पल एलिरिन डाई, तो उसका स्ट्रक्चर आप एली सॉरी एलिजरिन डाई, तो यहाँ पे उसका स्ट्रक्चर आप देख सकते हो। नेक्स्ट है यूज़ किया जाता है as a anti inflammatory agent, use किया जाता है एज ए एंटी फंगल, जिसका एग्जाम्पल है डाइथ्रेनालोल, डाइथ्रानॉल, ठीक है, यहाँ एग्जाम्पल है। उसके बाद वो यूज़ किया जाता है as a alkaloid in medicine, use किया जाता है as a anti fogging agent in paper making, और यूज़ किया जाता है production of fuel in jet plane, ये यूज़ किया जाता है manufacturing of phenanthroquinone, polish polyester resin and benzene anhydride. तो ये सारे जो है वो उसके यूजेस है। अब हम बात कर रहे हैं उसके डेरिवेटिव के बारे में। तो phenanthrene का जो डेरिवेटिव उसमें पहला है पापावेरिन, ठीक है, उसका ये स्ट्रक्चर आप देख सकते हो। नेक्स्ट है कोडेइन, तो ये भी उसका स्ट्रक्चर है, आप देख सकते हो। नेक्स्ट है कोइलोनिन, जो यहाँ पे उसका स्ट्रक्चर ड्रॉ किया गया है। तो इस तरीके से यहाँ पे हमने phenanthrene का पूरा डिटेल देखा, उसके definition, structure, molecular orbital structure, resonance structure, उसके बाद उसका synthesis, उसके रिएक्शन, उसके यूज एंड डेरिवेटिव। तो यहाँ पे टॉपिक खत्म होता है। Thank you. Notes आपको जल्द मिल जाएगी।